आज हम बनाने जा रहे हैं Rajasthan ki ऑथेंटिक gatte ki sabji। इसके लिए लिया है हमने बेसन और उसमें डाले हैं नमक, मिर्च, हल्दी, अजवाइन और जीरा। फिर तेल का मोण डालने के बाद पानी डाल के आटे को अच्छे से गूंद लें, न ज़्यादा सॉफ्ट हो न ज़्यादा ही सख्त। अच्छे से आटा गूंदने के बाद उसका छोटा सा रोल लेके उसे हाथ से ऐसे लंबे लंबे रोल्स बना दीजिए। फिर उसे कट करने के बाद हमने एक पैन में पानी गरम करने रखा था, उसमें डाल दीजिए। सारे गट्टे ऐसे रेडी हो जाने के बाद उसे 10 मिनट तक पका लेना है। फिर चेक कीजिए, अगर इजीली टूट जाता है तो समझो आपके गट्टे रेडी हैं। फिर ठंडे करने के बाद उसके छोटे-छोटे पीस काट लें। अब तैयारी करते हैं ग्रेवी की। इसके लिए दो प्याज को हमने बारीक काट लिया है। पैन में ऑयल डाल के उसमें प्याज डाल दीजिए। अदरक, लहसुन और मिर्ची का एक पेस्ट बना लेना है। फिर हमने लेना है बहुत सारा दही, उसमें डालिए ये पेस्ट और नमक, मिर्ची, हल्दी और धनिया डाल के उसे अच्छे से मिला दीजिए। जब तक हमारा प्याज भी भुन चुका है, अब इस प्याज में डाल दीजिए ये रेडी वाला पेस्ट। सच्ची में ये रेसिपी इतनी अच्छी होने वाली है ना, ये मेरी बुआ ने मुझे बताई थी जो राजस्थान में रहते हैं। अब ये प्याज मसाला 10 मिनट तक भुन चुका है तो इसमें डालिए गट्टे। अब और कुछ भी नहीं करना है, बस जो गट्टे का पानी बचा हुआ था वो डाल दीजिए। रेडी है आपकी gatte ki sabji। उबाल आने के बाद इसे गरम-गरम सर्व कीजिए और खाइए। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब।